अजो है 1 आज हम आपको एक ऐसे बीच के बारे में बता रहे एं जहां पर सैलफी लेने पर यहां पर जो टुर्इस्ट होते उनको मौद की शज़ा हो सकती है जिए हम बात करें ताइलेंड के फुकेटर आईलेंड़ पर चूर्जित बीच की जहां पर इसेल्फी लेने पर टूरिस्ट को मोद की सजा हो सकती है धाईलेंड क के सुरक्स अधिकारियों ने चेदावनी देते हैं, कि पास में फ्राय छुरनने के वज़ए से, लोगों को यहां सालफी लेने से मना किया जा रहा है। थाइलेंड के सुरक्षा अधिकारियों को लगता है कि सेलफी लेने से पास से उड़ रहे पाइलेट का ध्यान बटक सकता और गंभीर ख़तरा पैदा हो सकता है जिसकी वज़े से दूरबटना हो सकती है फुकेट आइलेंड पर इस्थिते एरपोर्ट काफी बीजी रहता है और यहां लोग पास में उड़ते हुआ जाजों के साथ अक्सर सेलफी क्लिक करते नज़राते हैं इसी वज़े से यह पापुलर टूरिस्ट एक्टरेक्शन भी बन गया है अधिकारियों का कहना है कि नियम तोड़ने वाले टूरिस्ट को अधिक्तब मौत की सजा दी जा सकती है इसके लिए बीच पर एक घेरा बनाया जाएगा जहां टूरिस्ट को सेलफी लेने से मना किया जाएगा सोचल मीडिया पर अक्सर फोटोज पोस्ट किये जाते हैं जिसमें कि टूरिस्ट के बिलकुल पास से गुजरते हुए जैट दिखाई परते हैं हनाकि इन फोटोज की वज़े से एरबोट के अधिकारी परेशान हो गया है अब तक वर्णिंग दिये जाने के बावजूट टूरिस्ट सेलफी लेने यहां पहुंच ही जाते हैं ऐसा मना जा रहा है कि जिस तरह ड्रोन या लेजर पेंसे पाइलिट डिस्ट्रेक्ट हो सकते हैं उसी तरह सेलफी से भी असर हो सकता है इसलिए अधिकारियों ने इस्थानिये लोगों को यहां सेलफी लेने से मना किया है अधिकारियों ने इस्थानिये मीडिया को बताया कि नियम तोड़ने वाले लोगों पर उसी कानून के तहत मुकदम चला जाएगा जिसमें अधिक्तम सजा मौत तक है